Hello friends, welcome to our channel medical field guidance. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AIIMS BSc nursing 2024 के बारे में। यहाँ पे मैं काफ़ी दिन से बात कर रही थी कि फरवरी से आपका एक प्लानर आएगा जो चार महीने में आपकी तैयारी को जीरो से सेवेंटी प्लस मार्क्स तक पहुँचा देगा। तो वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ब्रीफली। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, वेटेज वाले चैप्टर्स जो हैं वो भी देखेंगे यहाँ पे कौन कौन से हैं पर्टिकुलर हर सब्जेक्ट के लिए। और तीसरा कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। और लास्टली काफ़ी सारे हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं जो कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ रहे हैं कि हिंदी मीडियम के लिए हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो वो भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले फरवरी से आपके मई तक के चार महीने हैं, यानी 120 दिन आपके पास में होंगे तैयारी के लिए। तो it's hundred percent sure and it's hundred percent definite कि अगर आप जीरो लेवल पे हो, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, अभी कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छे मार्क्स लाकर सिलेक्शन सिक्योर कर सकते हो। अगर आप एवरेज स्टूडेंट हो कि हाँ कुछ पढ़ रखा है कुछ नहीं पढ़ रखा, तो डेफिनेटली आप इतना अच्छे से कर लोगे चार महीने में कि आप ए I R तक अचीव कर लोगे। पर वो भी प्लानिंग के साथ करना पड़ेगा, एक स्ट्रिक्ट शेड्यूल फॉलो करना पड़ेगा आपको इन चार महीनों में, क्योंकि ये लास्ट आपके डेज़ रहेंगे। क्योंकि अगर आप बिल्कुल एक महीने में या दो महीने में करने की सोचोगे तो कहीं ना कहीं वो नहीं होगा। चार महीने सफिशियंट है इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। तो जैसे मेरी जो स्ट्रेटजी रहेगी मेरे बैच के स्टूडेंट्स के लिए वो मैं यहाँ पे बता रही हूँ। जैसे हमारे पास में वन ट्वेंटी डेज़ है, यहाँ पे मैंने स्प्लिट कर दिया है इनको fifty days, thirty days, thirty days and ten days में। इन फिफ्टी डेज़ में जो ये आपके स्टार्टिंग के फिफ्टी डेज़ होंगे, इसमें हम सिलेबस कवर करेंगे अपना। अब आप बोलोगे दीदी हमारा इतना वास्ट सिलेबस है, पी सी बी तीनों चीज़ें पढ़नी है हमने, हम पचास दिन में कैसे कवर कर लेंगे पूरे दो साल की इलेवंथ एंड ट्वेल्थ का सिलेबस। तो यहाँ पे हमें ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि हम जो सिलेबस कंप्लीट करेंगे वो पहले हमारे इंपॉर्टेंट और हाई वेटेज वाले चैप्टर करेंगे, ठीक है। मतलब कि जो जहाँ से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है हम वो करेंगे। सेकेंडली यहाँ पे ये ध्यान रखना है, जैसे एक चैप्टर है, ठीक है, मैंने इंपॉर्टेंट बता दिया कि चैप्टर इंपॉर्टेंट है, बट उस चैप्टर में भी पर्टिकुलर टॉपिक्स होते हैं। लाइक अगर इसमें मान लो एग्जांपल लेते हैं हम बारह टॉपिक हैं, ठीक है, और बारह टॉपिक में से सिर्फ आठ से नौ टॉपिक आपको करने हैं जो कि हायर चांसेस आने के और बार बार पूछे भी जाते हैं, तो हम वही टॉपिक करेंगे। इससे इस चैप्टर को कवर करने में टाइम कम लगेगा, ठीक है, क्योंकि अभी हमें स्मार्ट वर्क करना है हार्ड वर्क के साथ साथ, ठीक है। तो एक तो पॉइंट ये ध्यान में रखना है। उसके बाद जैसे अगर हम इंपॉर्टेंट चैप्टर करेंगे तो कहीं ना कहीं अगर हमारे पास डेढ़ सौ चैप्टर है तो हम उनमें से सौ चैप्टर करेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बट इन सौ को बहुत अच्छे से करना है ताकि इनमें से जो भी क्वेश्चन आए वो कहीं भी ना रहे हमारे, ओके। प्रीसाइज कंटेंट आपके पास होना चाहिए। जैसे मैंने बताया कि हम इतने टॉपिक कवर करेंगे, कुछ टाइम वहाँ आपका मिल जाएगा अच्छे से करने के लिए। प्रीसाइज कंटेंट यानी कि आप कहीं से भी पढ़ रहे हो वो एम्स के लेवल का होना चाहिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है एम्स के लेवल की करनी है, ये नहीं कि आप नीट के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने लग रहे हो, उनका कोई बेनिफिट नहीं होगा। अगर आप बहुत ज़्यादा लो लेवल भी करोगे या बहुत ज़्यादा हाई लेवल भी करोगे। अभी प्रीवियस वीडियो मैंने यहाँ पे अपलोड करी थी यूट्यूब पे ही, जिसमें AIIMS nursing लेक्चर करके था, उसमें स्टूडेंट्स क्वेश्चन का आंसर कर रहे थे। वो आप दो वीडियोस हैं वो चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। एक उसमें से प्लांट किंगडम, इस एनिमल किंगडम की है और एक उसमें से काइनेमेटिक्स चैप्टर की है। तो फिजिक्स की क्वेश्चन अगर आपको देखने के लेवल कैसा आता है आप एक बार वो चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी बच्चे मुझसे पूछ भी रहे थे कि दीदी वैसे क्वेश्चन हम कहाँ से ला सकते हैं, तो देखो वो चीज़ें ला नहीं सकते, ऐसा कोई बुक नहीं है जहाँ पर आपको सिर्फ एक पर्टिकुलर लेवल के क्वेश्चन मिलेंगे, आपको मिक्सअप क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है। तो वो ढूंढ के देना ही हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो हम अपने बैच के स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करते हैं, ओके। अब आगे करते हैं बात इंपॉर्टेंट चैप्टर की।
इंपॉर्टेंट चैप्टर कह लो या हाई वेटेज चैप्टर कह लो, जहाँ से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो इसमें से बायो तो आपको पूरी ही करनी है। बायो में ऐसा कोई चैप्टर नहीं है जो आपको छोड़ना है। रीज़न क्योंकि बायो सबकी आसान भी होती है, सबको आती भी है, सब बच्चे कर भी लेते हैं, ठीक है। इसमें कोई इतना बहुत मुश्किल नहीं होता है, जल्दी भी हो जाती है। इसके क्वेश्चन भी जल्दी होते हैं। इसके तीस क्वेश्चन करने में हमें तीस मिनट से भी कम का समय लगता है। अगर हमें क्वेश्चन आते हैं तो बस टिक करना है, ठीक है। और अगर हम बात करें वही फिजिक्स का, तो फिजिक्स में तीस क्वेश्चन करने के लिए हमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो अब थोड़ा सा मैं ये भी बात करूँगी, जैसे इंपॉर्टेंट चैप्टर यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं, ट्वेल्थ फिजिक्स तो पूरी पढ़नी है, बट इलेवंथ में मैंने कुछ स्पेसिफाई चैप्टर कर दिए, जैसे unit dimension, kinematics, N L M, rotation, gravitation, thermal physics के तीन चैप्टर आते हैं इसमें, वो सारे करने हैं, एस एच एम और वेव मोशन, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है, जैसे मैंने जो लास्ट लाइव क्लास ली थी फिजिक्स की काइनेमेटिक्स चैप्टर के लिए AIIMS BSc nursing में, उसमें क्या था, बच्चों के जैसे वहाँ पे जितने भी बच्चे प्रेजेंट थे उनमें से तीन से चार स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने एक क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए पाँच मिनट का टाइम लिया था, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिन्होंने दस मिनट ली और कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनसे क्वेश्चन हुआ ही नहीं, और वो क्वेश्चन बहुत ईजी था उसको करने में अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी होती है तो दो मिनट का भी टाइम नहीं लगता, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात कहाँ रह गई कि जब आपके ऊपर एग्जाम का लोड होता है, आप पेपर में बैठे हो फाइनल में, तब आपके पास में एक फिजिक्स का क्वेश्चन चाहे आपको कितना ही आता हो, उसका करने के लिए आप पाँच मिनट का टाइम तो कम से कम लोगे, क्योंकि आपके दिमाग में होता है कि आपकी कोई सिली मिस्टेक की वजह से वो गलत ना हो जाए, तो आप उसको थोड़ा सा अच्छे से करने की कोशिश करते हो और उसी के चक्कर में टाइम वेस्ट हो जाता है और आपको पता है कि लिमिटेड टाइम होता है। तो इसको कैसे कम कर सकते हो? इसको सिर्फ एक ही चीज़ से कम कर सकते हो, मल्टीपल टाइम्स उन्हीं क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। लाइक अगर मैंने मान लो, अभी हम क्लास के बारे में सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ये मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ ताकि आप लोग भी इस चीज़ से समझो। जैसे अगर मैंने आपको एक पीडीएफ प्रोवाइड करी है, ठीक है, मैंने मान लो काइनेमेटिक्स की लाइव क्लास के लिए आपको एक पीडीएफ दी है, उसमें मान लो पचास क्वेश्चन है, तो प्लीज़ कोशिश करो कि आपको वो पचास क्वेश्चन लाइव के बाद आप इतनी बार सोल्व करो कि आप बस क्वेश्चन देख रहे हो एंड उसका आंसर कर रहे हो, ठीक है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप जितनी मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस करते हो ना, उतना वो एफिशिएंट होने लग जाता है क्वेश्चन। तो प्लीज़ ट्राई करो ये चीज़ें अडेप्ट करने की अपने आप में। अब आप बोलोगे दीदी एक सेम क्वेश्चन बार बार प्रैक्टिस करने का क्या बेनिफिट है? बेनिफिट देखो यहाँ पे कहीं ना कहीं यही होता है कि जैसे एक चैप्टर है उसके छः सात वैरायटी के ही क्वेश्चन होते हैं, अगर आप उन सारी वैरायटी को कर लोगे तो आपको नहीं मिलेंगी, चांसेस बहुत कम होते हैं कि दूसरी वैरायटी का क्वेश्चन फ्रेम करके आएगा और वही वैरायटी आ रही है तो आपकी गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और मेरा, मैं बार बार कहती हूँ कि फिजिक्स में तो भाई तुम्हें तीस में से सिर्फ बीस ही क्वेश्चन करके जाने हैं सही, दस क्वेश्चन तो करने ही नहीं है, तो दस क्वेश्चन तो वैसे ही छोड़ के आने हैं तुम लोगों को, तो बीस ही क्वेश्चन सही करने हैं। तो बीस क्वेश्चन करने के लिए ये जो चीज़ें मैंने बताई हैं ये इनफ है। बार बार उन्हीं क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो जो पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। आगे मैंने फिजिकल केमिस्ट्री के भी बता रखे हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक के भी यहाँ पे मेंशन है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हो। अब बहुत सारे बच्चे ना कट ऑफ के बारे में पूछते हैं कि दीदी कट ऑफ क्या रहेगी। कट ऑफ का कोई सीन नहीं है, सब बच्चे चाहे एससी कैटेगरी का है, एसटी कैटेगरी का है, ओबीसी कैटेगरी का है या फिर जनरल कैटेगरी का है, सब बच्चे अपना सेवेंटी प्लस स्कोर करके चल के चलो, ठीक है। सेवेंटी प्लस लाने हैं मतलब लाने हैं। जनरल के लिए तो ये मस्ट है कि लाने हैं, ओबीसी के लिए भी ज़रूरी हो जाते हैं क्योंकि सिक्सटी फाइव तक ही उनको जो है मिलते हैं कॉलेजेस, तो कहीं ना कहीं अगर सेवेंटी सेवेंटी फाइव का टारगेट रखोगे तो इतने मार्क्स आएंगे। एस सी एस टी को वही सिक्सटी अराउंड में मिल जाते हैं, ई डब्ल्यू एस को भी सिक्सटी फाइव अराउंड पे मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं सब बच्चों को अपना टारगेट रखना है सेवेंटी प्लस मार्क्स का, ताकि आपको कहीं भी प्रॉब्लम ना हो। अगर आप हायर सोचोगे तब कहीं जाकर सिलेक्शन इतने मार्क्स आपके स्कोर हो पाएंगे।
अब हम बात करते हैं जो मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि 120 दिन को मैंने स्प्लिट किया है इन 50 दिनों में। इन 50 दिनों में हम सिलेबस कंप्लीट करेंगे। तो अब हम इन 50 दिन में क्या करने वाले हैं वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। जो यहाँ ये थर्टी थर्टी डेज़ रह गए और टेन डेज़ रह गए, इनमें हम बेसिकली क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे। या आपका जब नेक्स्ट आपके मंथ का प्लानर वीडियो आएगा उसमें हम डिस्कस करूँगी। स्टार्टिंग के हम फिफ्टी डेज़ का एक वो देख लेते हैं कि क्या हमें प्लानिंग करनी है। तो हम फिफ्टी डेज़ में अपना सिलेबस कैसे कवर करेंगे, जीरो से सेवेंटी प्लस मार्क्स कैसे स्कोर करेंगे, अब हम वो देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा प्लानर शेयर कर रखा है, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या आगे इस पीडीएफ को टेलीग्राम चैनल से एक्सेस कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का नेम है AIIMS bsc nursing और इसके 2.8 के आपको फॉलोवर्स मिल जाएंगे, तो आप सर्च करके भी उसको फॉलो कर सकते हो या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, काफ़ी सारी फ्री चीज़ें भी टेलीग्राम चैनल पर आती हैं। जैसे अभी मैंने सुबह ही वहाँ पर एक आपका पेपर, सैम्पल पेपर अपलोड किया है, तो वो आप एक बार सोल्व कर सकते हो, आपको एक्यूरेट लेवल का पता चल जाएगा। यहाँ पे मैंने प्लानर बताया है, डेट है जैसे एक फरवरी को आपको क्या करना है, यूनिट डायमेंशन, मोल कॉन्सेप्ट और लिविंग वर्ल्ड, तीनों चैप्टर में से ये दोनों चैप्टर छोटे हैं, मोल कॉन्सेप्ट थोड़ा सा कह सकते हैं वास्ट है, ये पढ़ने हैं। और बेसिकली जो हमारे बैच वाले स्टूडेंट्स रहेंगे उनको क्या करना है, अपना सारी चीज़ें पढ़ो, मैंने कंटेंट आपको प्रोवाइड कर रखा है, वो सारी चीज़ें सोल्व करो। एंड आपकी इन तीनों की क्या होगी, शाम को लाइव क्लास होएगी एट पी एम पे, ठीक है, एट पी एम हमारा टाइम रहेगा लाइव क्लास का। इन तीनों में से आपसे मैं क्वेश्चन पुटअप करूँगी, राइट। सब बच्चों को पता है हम कैसे पढ़ते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा चेंज रहेगा, क्या चेंज रहेगा कि मैं जैसे एक दिन पहले, जैसे अगर फर्स्ट टाइम से हम शुरू कर रहे हैं तो मैं आपको थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन को क्या प्रोवाइड कर दूंगी, इन तीनों की आपको एक एक पीडीएफ प्रोवाइड करूंगी, ठीक है। क्वेश्चंस की रहेगी वो पीडीएफ, वो पीडीएफ आपको सोल्व करनी है। लाइक अगर हम बात करें फिजिक्स और केमिस्ट्री में तो ऑब्वियसली उसमें न्यूमेरिकल फॉर्मेट रहेगा, तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं आपको बहुत अच्छे से, मतलब कि बहुत अच्छे से उसकी प्रैक्टिस करके आनी है, ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर रहे हो, ठीक है। और उसके बाद में आपको लिविंग वर्ल्ड में क्या करना है, जैसे एक क्वेश्चन है यहाँ पे एमसीक्यू, उसमें चार ऑप्शन होंगे, तो बायो में क्या होता है कि पर्टिकुलर चारों क्वेश्चन की थ्योरी होती है कोई ना कोई, है ना। अगर मान लो कोई एग्जाम्पल है उसके बारे में आप कंप्लीट चीज़ें लिख के लाओगे कि लाइक चारों ऑप्शन आपको पता होना चाहिए, उस क्वेश्चन का सही आंसर तो पता होना ही होना चाहिए, बट जो बाकी के तीन ऑप्शन है उनके बारे में भी आपके पास कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए ताकि आपका कोई क्वेश्चन एग्जाम के अंदर ना रहे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको करनी है, मतलब लाइव क्लास से पहले ही उस पीडीएफ को आप सोल्व कर लोगे, कंटेंट में से आप सारी चीज़ें पढ़ लोगे, जो भी रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, नोट्स हैं, क्वेश्चन बैंक है, आप ऑनलाइन टेस्ट दे लोगे, देन आपको ये पीडीएफ मिलेगी, आपको ये पीडीएफ सोल्व करके फिर आपको लाइव क्लास में आना है। मेरा पर्पज ये रहेगा लाइव क्लास में आपको कॉन्फिडेंस डालने का कि आप एग्जाम को अच्छे से क्वालिफाई कर सकते हो, आपके अंदर कंसिस्टेंसी डेवलप करने का कि आप रेगुलर बेसिस पे चीज़ें पढ़ रहे हो, आप शेड्यूल फॉलो कर रहे हो। अगर ना आपने चार दिन पाँच दिन फॉलो कर लिया ना, आपके अंदर और दिन करने और दिन को फॉलो करने का कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा, क्योंकि वो आपके अंदर खुद होगा कि आप ऐसा एक प्लानर बना के अपने वॉल पे चिपका रहे हो रूम की और यहाँ पे कट मारते जा रहे हो कि ये चैप्टर मैंने पढ़ लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, तो आपके अंदर थोड़ा सा ऐसा कॉन्फिडेंस रहेगा कि मैं कंप्लीट शीट को कट से भर दूँ, ठीक है। वो एक अलग से आपका मोटिवेशन भी रहेगा और पढ़ने का भी मन करेगा, कंप्लीट करने का भी मन करेगा। I hope ये चीज़ आप समझ गए होगे कि कैसे हम चलेंगे। उसके बाद आगे बात करते हैं, ये हमारा पूरा शेड्यूल होगा। जैसे मैंने बताया था फिफ्टी डेज़ में हम कवर करेंगे, तो हमारे फिफ्टी डेज़ होंगे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च तक, ठीक है। अब आप बोलोगे दीदी ये तो ब्लैंक है, ब्लैंक क्यों है? क्योंकि हमारा जो चीज़ें हैं वो इतने दिनों से ख़त्म हो चुकी होंगी, यानी कि हमारे पास ट्वेंटी वन डेज़ लेफ्ट होंगे पचास दिन में से फिजिक्स के लिए। तो हम यहाँ पे इनमें क्या करेंगे, इनमें हम दोबारा से यहाँ से ये उठाएंगे, चैप्टर्स को उठाएंगे, जो जैसे मान लो कुछ बच्चे होंगे जिनका काइनेमेटिक्स का अच्छे से नहीं हुआ होगा, एक आधा बच्चा हुआ होगा जिसका रोटेशनल अच्छा नहीं हुआ होगा, तो यहाँ पे हम वो चैप्टर करेंगे जो आपके वीक रहे होंगे दोबारा से।
तो एक काइंड ऑफ रिवीजन यहाँ हो जाएगी, ठीक है, रिवीजन हो जाएगी ना यहाँ पे, बट ये हम अपना सिलेबस कंप्लीशन में ही लेके चलेंगे, इसको हम रिवीजन में कंसिडर नहीं करेंगे, बट आपकी कहीं ना कहीं इसमें रिवीजन ही हो रही होगी। यहाँ पे पंद्रह दिन केमिस्ट्री के लिए आपको बचे होंगे, तो यहाँ पे अगेन हम केमिस्ट्री के चैप्टर्स को लेके आएंगे वापस से जो भी आपके रह गए हैं, या फिर ये कर सकते हैं कि दोबारा हम एक बार फिजिकल केमिस्ट्री को रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। अगेन बायो के केस में सात दिन बचेंगे तो सात दिन बायो को देंगे, जो भी चैप्टर्स आपके छः सात हैं जो आपको मुश्किल लगे होंगे या फिर जिनके एग्जाम्पल आपको नहीं आए होंगे हम वो करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम एक दूसरा प्लानर लेके आएंगे जिसमें आपका रिविजन सीरीज़ रहेगा और रिविजन सीरीज़ में फिर आपका हम आगे ऐसे बढ़ते रहेंगे। मैं चाहती हूँ कम से कम तीन से चार बार आपका रिवाइज मैं करवा दूँ, जैसे एक बार तो यहाँ पे आपका सिलेबस कंप्लीट हो रहा है बट साथ के साथ कहीं ना कहीं एक बार रिवाइज भी हो रहा है। तो ऐसे ही हमारे पास कितने दिन है, सत्तर दिन और बचेंगे, उनमें हम काफ़ी बार रिविजन कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो एक ही बार हम पहली पहली बार सिलेबस पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं टाइम लगेगा, बट इन सत्तर दिनों में हमें दूसरी तीसरी बार पढ़ना है तो टाइम और भी कम लगेगा। अब इंपॉर्टेंट बात का आपको क्या ध्यान रखना है, अब इंपॉर्टेंट बात का ध्यान रखना है, आपको एक ऐसी शीट बनानी है, ठीक है। शीट में अपना चैप्टर का नाम लिखोगे, जैसे फर्स्ट आपको मैंने बताया यूनिट डायमेंशन करना है या फिर लिविंग वर्ल्ड करना है, मोल कंसेप्ट करना है, उसको आप रिकॉर्डेड लेक्चर की हेल्प से देखोगे, उसके नोट्स बनाओगे। नोट्स कहाँ से बनाने हैं, हर जगह से जहाँ से पॉसिबल हो, रिकॉर्डेड लेक्चर से हो गए, क्वेश्चन बैंक से हो गए, नोट्स जो मैंने प्रोवाइड कर रखे माइंड मैप या फिर एनसीईआरटी हाईलाइट उससे हो गए, जितनी भी चीज़ें आपके पास में ना उससे आपको नोट्स बनाने हैं। एंड मेक श्योर कि आप जो नोट्स बना रहे हो वो प्रीसाइज हो, जितना कम हो सके उतना हो, ज़्यादा पेजेस के मत बनाना, वो अट्रैक्टिव लगने चाहिए, कलरफुल बनाने की कोशिश करना, क्योंकि कलरफुल बनाओगे आपका बहुत मन करेगा उसको बार बार से पढ़ने का, ठीक है। कलरफुल बनाओगे आपका पूरा माइंड फोकस रहेगा उनको बनाने में और आपके माइंड में वो छप भी जाएंगे, साइकोलॉजिकली वो अच्छा रहता है। तो अट्रैक्टिव करके बनाना ताकि आप लोगों के लिए वो बेटर रहे रिविजन के टाइम पे। और ये नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आगे आने वाले सत्तर दिनों के लिए, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप लोग सेल्फ शॉर्ट नोट्स बनाओ, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ आपको, एक तो शॉर्ट नोट वाली चीज़ आपको ध्यान में रखनी है जो आपके बनाने ही बनाने हैं आपको। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होनी चाहिए, आपके पास में पीडीएफ की प्रिंट आउट होना चाहिए। कौन सी पीडीएफ का प्रिंट आउट होना चाहिए, जो मैं आपको लाइव क्लास में प्रोवाइड करूँगी उसका, सिर्फ उसका प्रिंट आउट आपको निकलवाना है, ठीक है। उसके प्रिंट आउट में मान लो आपने निकलवा लिया, आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो, आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस करी, ठीक है। बायो जैसे फिजिक्स और केमिस्ट्री में तो आप डायरेक्ट लिखोगे, केमिस्ट्री में अगर ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक है तो वहाँ पे जो भी कंसेप्ट या फिर आपका मान लो पीरियोडिक टेबल है, कोई आपका ऑर्डर है, वो लिखोगे ताकि आपके और भी क्वेश्चन आगे आने वाले सॉल्व हो जाएं, ठीक है। और बायो में क्या करोगे, चार ऑप्शन है, चार में से एक तो सही होगा क्वेश्चन का आंसर होगा, बट तीन ऑप्शन को आप ब्रीफली एक्सप्लेन करोगे तो वहाँ पे साथ के साथ आप लिख लोगे। तो ये बनाने के बाद में इसको हाईलाइट करना अच्छे से कि कौन सा आपको लगता है कि आपको नहीं आया या बार बार पढ़ने की ज़रूरत है, टाइमली उसको रिवाइज करते रहना है। ये दोनों चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगी सत्तर दिनों में। गारंटी के साथ कह सकती हूँ सिलेक्शन में कोई कमी नहीं आएगी, सिलेक्शन आपका एक हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक है। बट ये दोनों चीज़ें बना लेना प्लीज़, सुनने में अच्छा लग रहा है कि बन जाएंगी बन जाएंगी, बनाना बहुत मुश्किल होगा, प्लीज़ उसको बना लेना। तीसरी चीज़ लाइव अटेंड करना, लाइव अटेंड नहीं करोगे आपका नुकसान होगा। लाइव शॉर्ट और ये क्वेश्चन वाली पीडीएफ, ये तीनों चीज़ें मेंटेन रखनी है, ठीक है। और मैंने क्वेश्चन पीडीएफ में सिर्फ आपको बोला है कि आप कौन से क्वेश्चन करने हैं, आपको क्वेश्चन करने हैं जो मैं आपको लाइव में प्रोवाइड कर रही हूँ ना, वही आपको करने हैं प्रिंट आउट निकलवा के। बाकी फोर्टी फाइव क्वेश्चन सीरीज़ हो गई या फिर ऑनलाइन टेस्ट जो हो गए, उनमें से जितने क्वेश्चन आपके बन रहे हैं करो, वो फिर प्रैक्टिस है, ठीक है। और लाइव वाला मेन है, लाइव वालों को ज़्यादा से ज़्यादा करना, जितना प्रैक्टिस हो सकता है उतना करना, ठीक है।
उसके बाद जो आगे आएगा रिवीजन का, उसमें हम नेक्स्ट में डिस्कस करेंगे। बट मेनली आपके ये शॉर्ट नोट्स और जो क्वेश्चन पीडीएफ आप हाईलाइट करके बनाओगे, वो आपके सिलेक्शन को डिसाइड करेंगे। तो प्लीज़ बी प्रिपेयर हर एक चीज़ के लिए। और मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ, मैं बार बार बोलती हूँ, लास्ट फोर ईयर से मैं बोल रही हूँ कि हमारे कोर्स से सिक्सटी अराउंड क्वेश्चन डायरेक्ट मिलते हैं, ठीक है। और मैं इसी वजह से बोल रही हूँ आपको एक ही पीडीएफ को बार बार प्रैक्टिस करने के लिए, ताकि आप लोग उन क्वेश्चंस को अच्छे से पकड़ लो, ठीक है। तो हिंदी मीडियम के सो तभी मैं चीज़ें बोलती हूँ कि हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम से अगर एक फोकस्ड के साथ पढ़ाई करोगे हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स भी, तो कहीं ना कहीं इसी चीज़ से आप क्रैक कर लोगे, ठीक है। हिंदी मीडियम का कंटेंट AIIMS bsc nursing के लिए अवेलेबल होना थोड़ा टफ है। नीड वाली चीज़ें करोगे तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर हार्ड लेवल के क्वेश्चन रहेंगे। तो मेक श्योर आप लोग अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, जितना हो सके उतनी चीज़ें फॉलो करो जो मैंने बोली है यहाँ पे। बहुत ज़्यादा करने की भी ज़रूरत नहीं है कि आप कुछ ज़्यादा ही चीज़ें कर रहे हो। मैंने बार बार बोलती हूँ कि हज़ार बुक पढ़ने से कोई बेनिफिट नहीं होगा, एक ही बुक को बार बार जितना हो सके तुम उतनी बार पढ़ लो, बहुत है। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि दीदी जो आप चीज़ें प्रोवाइड करते हो क्या इनके अलावा पढ़ने की ज़रूरत है हमें एग्जाम के लिए, कोई और बुक लेने के लिए ज़रूरत है? तो कोई ज़रूरत नहीं है किसी अदर बुक को फॉलो करने की, कोई ज़रूरत नहीं है कहीं अदर कंटेंट को रीड करने की। जो भी चीज़ें होंगी मैं कोर्स में ऐड करती रहूँगी, ऐड करती रहूँगी, वही चीज़ें आपको करनी है। एंड मैं प्रिसाइज पहले से ही प्रोवाइड करती हूँ। मुझे पता है कि एक चैप्टर के तीन सौ चार सौ क्वेश्चन प्रैक्टिस करना पॉसिबल नहीं है, इसी वजह से मैं कहीं ना कहीं उनको कम रखती हूँ, ठीक है। पर चार महीने हैं, चार महीने में मैं जितना मुझसे हो सकेगा मैं आप लोगों की उतनी हेल्प करूँगी सिलेक्शन को सिक्योर करने में। एंड मैंने लास्ट दो लाइव जो हमारे बैच में हुई थी वो यूट्यूब पे भी पोस्ट करी, आप उनको भी एक बार चेकआउट कर सकते हो। सेकंड, बहुत सारे मॉक टेस्ट आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे, आप वो देख सकते हो। टेलीग्राम पे काफ़ी सारा कंटेंट अवेलेबल है, आप उसको देख सकते हो, आइडिया लगा सकते हो कि कैसी प्रैक्टिस आपको करनी है, किस लेवल की पढ़ाई आपको करनी है। Thank you for watching this video. Again कोई डाउट या क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, या स्क्रीन पर मैं अपना नंबर भी आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, आप वहाँ पर भी डायरेक्ट मुझसे कोई क्वेरी है तो पूछ सकते हो। Thank you for watching this video again.